बिलासपरो के कंद्रोर के साथ लगते हरीजन बस्ती कंद्रोर कट्वाल का एक बड़ा श्रिष्ट मंडल पूर बिधायक बंबर ठाकुर के नितरतर में पुलिस अधिक शक दिवाकर शर्मा से मिला और उन्हें एक बिस्तरिक क्या पंसौमते हुए कहा कि पिछली रातरी की कोई तीन से चार बजे के करीब उसी गाउं के दो ब्यक्तियों ने हरीजन बस्ती को जाने बाले श्ताब दियों पुराने रास्ते को उखार दिया और उस पर अपने कबज जमा लिया जिसकारण ग्रामिनों को अब अपने घरों को आने जाने में भारी कटनाईयों का सामना करना पर रहा है कि ग्रामिडों का कहना था कि उखाड़ा गया रास्ता कोई 200 वर्ष पुरा ना था लेकिन उक दोनों ही व्यक्तिवारा उन्हें कतित जाती सुचक शब्दों का प्रियोग करते हुए उस रास्ते से नजाने की सक्त हिदायत दी गई है ग्रामिडों ने बताए और S.H.O. सदर थाना में शिकायत की है उन्होंने कहा कि उनकी शिकायत पर जब पुलिस मोगे पर आई तब भी बे रास्ता उखाड रहे थे इससे पुर्व ग्रामिनों द्वारा पुर्विधायक बंबठाकुर को शिकायत की प्रतिलिपी भेंट करते हुए उनसे आगरे किया की कतित आरोपी भाजपा का एक बढ़ानेता है जिसकारण प्रशासन उन पर कोई भी कारवाई करने से कत्रा रहा है और यदि इस पुष्टैनी रास्ते को खुलवाने में प्रशासन असफल रहा तो बे अनिश्चित काल के लिए धरना पडर्शन करने पर भीवश होंगे जिसका सारा उतरदायत जिला प्रशासन पर होगा पुर्विधायक बंबठा को ने कहा कि उन्होंने जिला पुलिस अधिक्षक दिबाकर शर्मा से इस मामले में तुरंत कारवाई करते हुए संबंदित आरोपी ब्यक्तियों के बिरुद FIR दर्श करके कारवाई करने और रास्ते को दुबारा से बहाल करने का आगरे किया है जिस पर पुलिस अधिक्षक ने उन्हें न्याय देने का आश्वाशन दिया है बंबठा को ने चेताबनी दी है कि यदि स्थानिय बड़े भाजबा नेताओं के दवाब में आरोपियों को बचाने का प्यास किया गया और तुरंत उच्चित करवाई नहीं की गई तो बे ग्रामिनों को न्याय दिलवाने के लिए ग्रामिनों के साथ धरने पर अबाली का जो हमारा गाउं है कटवाल बस्ती कंद्रावर में उनके 200 साल प्रवाने बने हुए रास्ते को रातो रात गेंतियों से उफ़ाड दिया और इन्होंने अभी पुलिस अधिक्सक महदया को एक दुर्खास्त भी है कि हमारे रास्ते को चोबी घंटे के अंतर बना बनाए जाये और ये भी महदय को लिखी है ये घयानतने को बना बनाए जाए और ये जिए रास्ते को नहीं बनाते हैं प ह Canvas भी टो हुए रास्ते को नहीं बनाता है तो हम कंधरा और चौक पर भी जाम करेंगे मेह रोड को भी बंद करेंगे और डी सी के दफ्तर के बाहर भी हम ध्रणा देने पर ज़ीब आते हुँए क्योंकि इस देस के अंदर सब लोग बराबर है और आज भी यदि इस प्रजात अंतर के अंदर इस देश के अंदर लोगों को जाती के नाम से पुकवारा जाए तो इससे बड़ा दुरुभागय कोई नहीं है इसलिए इसकी पूरी इंक्वारी हो और जिसने ये रास्ता उख़ड़ा उसको जेब की सलाखों में बंद करो उसकी जेब से पैसा खर्च करा के उसे रास्ते को पुलिस के सामने भी जो है इनको जाती सब्दों से पुकवारा और गाली गुलोज की और मार पिड़ करने की कोशिज करी है तो उसके खर्च कारवाई हो कल को कोई लाइन ओडर की प्रोवल ना आए इसलिए हम बार बार आग रह कर रहे हैं कि पुलिस प्रसासंद जिला दि ने करें और हरीजन लोगों को नियाए चलाए